इस वीडियो में हम दो बातें करेंगे। तलाक कितनी तरह के होते हैं? दूसरा, तलाक के बाद दूसरी शादी क्यों नहीं कर सकते? वीडियोस आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, ek sabak channel को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना फ्री है। तलाक दो तरह के होते हैं। पहला तलाक आपसी सहमति वाला तलाक होता है, मतलब म्यूचुअल कंसेंट, जो पति पत्नी दोनों की रजामंदी से लिया जाता है। यह तलाक दो हियरिंग में ही मिल जाता है। इसका क्या प्रोसेस है उसकी मैंने वीडियो बना रखी है। तलाक कब लेना चाहिए, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख सकते हैं। दूसरा है एक तरफा तलाक, जो पति करता है पत्नी पर या पत्नी करती है पति पर। इसके भी नौ आधार होते हैं और जिस आधार पर तलाक का केस किया जाता है उस आधार को प्रूफ करना पड़ता है, मतलब उसका सबूत देना पड़ता है। अगर पति या पति जिसने भी तलाक का केस किया है वह सबूत नहीं दे पाता है तो ऐसा भी होता है कि तलाक नहीं मिलता है। तो एक तरफा तलाक की डिटेल वीडियो मैंने बना रखी है, इसका नाम है एक तरफा तलाक कैसे मिलता है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप इसे ज़रूर देखें। अगर आप आज आपका तलाक आपसी सहमति वाला हो गया है तो मतलब वो तलाक जिसमें दोनों पति पत्नी की सहमति होती है, अगर आपसी सहमति वाला तलाक हो गया है तो पति हो या पत्नी अगले दिन ही दूसरी शादी कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। इस तलाक के बाद पति हो या पत्नी दोनों आज़ाद होते हैं दूसरी शादी करने के लिए। यह पति या पत्नी तलाक की डिक्री की अपील फाइल नहीं करते हैं क्योंकि आपसी सहमति से तलाक हुआ है। अब दूसरे तलाक की बात करते हैं। एक तरफा तलाक जिसमें नौ आधार होते हैं, किन्हीं एक या दो आधार पर तलाक मिलता है। आज मान के चलते हैं कि आज आपका एक तरफा तलाक हो गया है। अगर पति के हक में तलाक हुआ है तो पत्नी हाई कोर्ट में उस तलाक की डिक्री की अपील कर सकती है, और अगर पत्नी के हक में तलाक हुआ है तो पति हाई कोर्ट में तलाक की डिक्री की अपील कर सकता है। एक तरफा तलाक जिसमें सरकार ने नौ आधार बनाए हैं, उनमें से किसी भी आधार पर तलाक मिलता है।
मान के चलते हैं कि आज आपका एक तरफा तलाक हो गया है। अगर पति ने किया है और उसके हक में तलाक की मंजूरी हो गई है तो पत्नी तलाक की डिक्री की अपील फ़ाइल कर सकती है। और अगर पत्नी ने केस किया है और उसके हक में तलाक की डिक्री की मंजूरी हो गई है तो पति तलाक की डिक्री की अपील फ़ाइल कर सकता है। नब्बे दिनों का अपील का समय होता है, मतलब तीन महीने। मतलब पति हो या पत्नी, वो एक तरफा तलाक के बाद दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं। उन्हें नब्बे दिन का इंतज़ार करना पड़ता है। नब्बे दिन निकलने के बाद ही वो शादी कर सकते हैं। मान के चलते हैं कि पति ने तलाक का केस किया और उसके हक में तलाक की मंजूरी हो गई, तो पत्नी अगर अपील करना चाहती है तो वह नब्बे दिनों के दौरान हाई कोर्ट में अपील कर सकती है। और अगर वह उस तलाक के फैसले से मान लो सहमत नहीं है तो जब तक अपील का दूसरा फैसला नहीं आता है, यानी फाइनल फैसला नहीं आता है, तब तक पति दूसरी शादी नहीं कर सकता है। अगर अपील का फैसला नहीं आया है और पत्नी और पति ने दूसरी शादी कर ली तो वह शादी शादी नहीं मानी जाती है। उस शादी की कोई मान्यता नहीं है, उसको कैंसिल किया जा सकता है। जब तक हाई कोर्ट से डिवोर्स डिक्री का फाइनल फैसला नहीं आता है, तब तक पति दूसरी शादी नहीं कर सकता है। क्लियर है आपको? या एक रास्ता और होता है कि नब्बे दिनों के अंदर जो अपील का समय चल रहा है, पति पत्नी आपस में कोई राजीनामा कर लेते हैं या अपील के बाद का फैसला अभी नहीं है आया है, यानी अपील पेंडिंग है और पति पत्नी राजीनामा कर लेते हैं, तो भी पति या पत्नी कोई भी दूसरी शादी कर सकते हैं। जिस दिन राजीनामा की हाई कोर्ट में अर्जी जमा कर दी जाती है, उसके अगले दिन भी पति हो या पत्नी दूसरी शादी कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये आपको वीडियो से मेरी बात क्लियर हो गई होगी। अब मैं वीडियो ख़त्म करती हूँ। ek sabak channel को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है।